Hello everyone, I am Jyoti Jha and welcome to NCERT the mind. तो आज हम लोग पढ़ेंगे class 2 हिंदी का अरिहंत वर्कबुक, जिसमें आज हम पढ़ेंगे व्याकरण का तीसरा चैप्टर visheshan. तो चलिए पढ़ना स्टार्ट करते हैं। आप भी अपना वर्कबुक निकालिए और मेरे साथ साथ बनाना स्टार्ट कीजिए। तो देखिए आपके वर्कबुक में पीछे साइड में कुछ चैप्टर्स हैं व्याकरण के जिसे बनाना है। तो इसमें देखिए ये तीसरा चैप्टर है visheshan. तो हम पहले जानेंगे कि visheshan किसे कहते हैं। तो visheshan हम उसे कहते हैं जो कि संज्ञा और सर्वनाम की विशेषता बताता हो, ठीक है। अब देखिए इसमें कुछ जो है ना आपको अभ्यास करना है। नीचे दिए गए शब्दों में से visheshan शब्द छांट कर लिखिए। तो visheshan शब्द आपको छांट कर लिखना है, ठीक है। यहाँ बॉक्स में दिया गया है। तो जैसे क्या क्या हो जाएगा, सुंदर। सुंदर यानी कि किसी का विशेषता बता रहा है कि वो लड़की बहुत ही सुंदर है। सुंदर है तो visheshan हो गया। लंबा, वो लड़का लंबा है या पेड़ लंबा है, ठीक है, तो उसका जो लंबा है वो विशेषता बता रहा है। मीठा, तो मीठा, मीठा का क्या बनाएंगे कि मिठाई मीठी होती है, मीठा होता है, ठीक है। और कोयल की आवाज़ मीठी होती है, ठीक है। तो मीठा जो भी है या मीठी, तो ये किसी का विशेषता बता रहा है। हरा, तो हरा रंग, तो कौन सा रंग है, हरा है, लाल है, पीला है, जो भी है, तो ये विशेषता बताता है। तो ये आपको लिखना है। सही visheshan शब्दों से खाली स्थान भरिए, ठीक है। तो सही visheshan शब्द लगाना है। तो वह लड़का बहुत क्या है, शरारती है। करेला खाने में कैसा लगता है, कड़वा, कड़वा होता है। करेला खाने में कड़वा होता है। मोर के पंख रंगीन होते हैं, ठीक है। नीचे दिए गए शब्दों को उनके visheshan शब्द से मिलाइए। तो यहाँ पर देखिए स्तंभ क और स्तंभ ख है, आपको visheshan शब्द से मिलाना है, ठीक है। जैसे कि ताजमहल है, तो ताजमहल क्या है, सुंदर है, तो सुंदर के साथ में सुंदर, इसका क्या है, ताजमहल का विशेषता बता रहा है। तो ताजमहल कैसा है, सुंदर है। बादल तो कैसे हैं, काले हैं, तो काले क्या हो गया, इसका विशेषता बता रहा है बादल का। आम, आम क्या है, मीठा है। इमली खट्टी है, ठीक है। इस तरह से मिलाएंगे, ठीक है। अब इसी तरह से इसे भी बनाना है। इसमें देखिए क्या बताया जा रहा है कि नीचे दिए गए वाक्यों में visheshan शब्द ढूंढकर उन पर गोला लगाइए। तो जो visheshan शब्द है उसमें गोला लगाना है, ठीक है, घेरा करना है आपको। जैसे कि कुतुब मीनार बहुत ऊंची है, अब visheshan क्या है इसमें, ऊंची, ठीक है, तो इसमें गोला लगाएंगे।
कोयल मीठा गाती है तो इसका विशेषण क्या है? मीठा। वो कैसा गाती है? तो मीठा। वह बहुत मोटा आदमी है तो मोटा उसका विशेषण है, इसमें गोला लगाएंगे। पेड़ पौधों से हमें शुद्ध हवा मिलती है। कैसी हवा मिलती है? शुद्ध हवा मिलती है, तो शुद्ध में घेरा लगा देंगे, ठीक है। उसके बाद है कि नीचे दिए गए संज्ञा शब्दों के लिए दो दो विशेषण लिखिए, ठीक है। अब दो दो विशेषण लिखना है, जैसे कि हाथी, तो हाथी का क्या हो जाएगा? दो दो विशेषण लिखना है तो मोटा और बड़ा, ठीक है। हाथी मोटा है, बड़ा है, तो ये उसका विशेषण हो गया। अब यहाँ पर बॉक्स में दिया गया है, तो फूल के लिए आप दो क्या लगाएंगे? विशेषण लगाएंगे, तो क्या हो जाएगा? सुगंधित और सुंदर, ठीक है। आप इस साइड में भी लिख सकते हैं, एक साइड में सुगंधित लिख सकते हैं, एक साइड में सुंदर लिख सकते हैं, ठीक है। अब रसगुल्ले, तो कैसा होगा? मीठा और रसदार, ठीक है। तो ये सारा यहाँ पर दिया गया है। महल कैसा है? बड़ा और हवादार। कुत्ता पालतू है और वफादार, ठीक है। तो ये सारा इसका विशेषता बता रहा है, ठीक है, विशेषण है। तो इस तरह से आपका ये चैप्टर कंप्लीट हो चुका है विशेषण। तो आप इसे अच्छे से पढ़िए, प्रैक्टिस कीजिए, ठीक है। तो इससे कुछ क्वेश्चंस एग्जाम में आ सकता है, तो आप इसे पक्का प्रैक्टिस कीजिए, रिवीजन कीजिए अच्छे से। और जहाँ भी आपको प्रॉब्लम हो रही हो समझने में तो आप मुझसे कमेंट के द्वारा भी पूछ सकते हैं। और अगर आपको मेरा पढ़ाना अच्छा लगा हो तो मेरे channel NCERT the mind को लाइक सब्सक्राइब कीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिए ताकि NCERT से रिलेटेड हर वीडियोज़ आपके पास समय से पहुंचती रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, thanks to watch my video.